हेलो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं अपने YouTube शॉर्ट्स वीडियो को डिलीट कैसे करें। दोस्तों अगर आप लोग भी चाहते हैं अपने YouTube शॉर्ट्स वीडियो को डिलीट करना तो मेरे वीडियो पे इन तक बने रहिएगा। अगर चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लें और मेरे वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दो ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिसके मदद से आप लोग अपने यूट्यूब शॉर्ट्स को डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को अपने यूट्यूब ऐप को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप लोग अपने YouTube ऐप को ओपन कर लेते हैं, आप लोगों को नीचे में देखने को मिलेगा अपना प्रोफाइल। आप लोगों को सिंपली यहाँ से अपने प्रोफाइल के ऊपर में टैप कर देना है। आप लोगों के स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे अपना चैनल देखने को मिल जाता है। दोस्तों ये जो मेरा है सेकेंड चैनल है रिस्पेक्ट विलेज। अब दोस्तों आप लोगों को अपने व्यू चैनल के ऊपर में क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग व्यू चैनल के ऊपर में क्लिक कर देते हैं, आप लोगों के स्क्रीन पे अपने चैनल का प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। दोस्तों आप लोगों को यहाँ से ऊपर में देखने को मिलेगा मैनेज वीडियो। आप लोगों को सिंपली यहाँ से मैनेज वीडियो के ऊपर में क्लिक कर देना है। जैसे ही मैनेज वीडियो के ऊपर में क्लिक कर देते हैं, आप लोगों के स्क्रीन पे देखने को मिलेगा योर वीडियो। दोस्तों आप लोगों को अपने शॉर्ट्स में आ जाना है। यहाँ पे जैसे ही आप लोग अपने शॉर्ट में आ जाते हैं, आप लोगों के स्क्रीन पे जो अपना शॉर्ट वीडियो देखने को मिल जाता है। अब आप लोगों को अपने जिस शॉर्ट वीडियो को डिलीट करना है, सिंपली आप लोगों को अपने शॉर्ट वीडियो के राइट साइड में देखने को मिलेगा एक थ्री डॉट। आप लोगों को अपने थ्री डॉट के ऊपर में क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग थ्री डॉट के ऊपर में क्लिक कर देते हैं, आप लोगों के स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। दोस्तों आप लोगों को नीचे में देखने को मिलेगा एक डिलीट का आइकन। बहुत से लोगों को दोस्तों यूट्यूब में जो डिलीट का आइकन है वो देखने को नहीं मिलता है। अगर आप लोगों को भी ये डिलीट का आइकन देखने को नहीं मिलता है तो दोस्तों आप लोगों को मैं वीडियो के आगे बताने वाला हूँ कि आप लोग कैसे अपने शॉर्ट को डिलीट करेंगे। अब दोस्तों आप लोगों को सिंपली यहाँ से डिलीट के आइकन के ऊपर में क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग डिलीट के आइकन के ऊपर में क्लिक कर देते हैं, आप लोगों के स्क्रीन पे देखने को मिलेगा डिलीट दिस वीडियो. दोस्तों आप लोगों को यहाँ से डिलीट के ऊपर में क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग डिलीट के ऊपर में क्लिक कर देते हैं, जो आपका शॉर्ट्स वीडियो है यहाँ पर जो है डिलीट हो जाता है। अब दोस्तों जिनके यूट्यूब में डिलीट का आइकन नहीं दिखता है उनको यहाँ से बैक आ जाना है और आप लोगों को अपने वाई टी स्टूडियो ऐप को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप लोग अपने वाई टी स्टूडियो ऐप को ओपन कर देते हैं, आप लोगों को नीचे में देखने को मिलेगा एक कंटेंट का आइकन। आप लोगों को सिंपली यहाँ से कंटेंट के आइकन के ऊपर में क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को ऊपर में देखने को मिलेगा वीडियो, शॉर्ट, लाइव, प्लेलिस्ट। दोस्तों आप लोगों को यहाँ से शॉर्ट्स के ऊपर में क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग शॉर्ट्स के ऊपर में क्लिक कर देते हैं, आप लोगों का शॉर्ट्स वीडियो आप लोगों के स्क्रीन पे देखने को मिल जाता है। अगर दोस्तों आप लोगों को अपने इस शॉर्ट को डिलीट करना है तो आप लोगों को सिंपली अपने शॉर्ट वीडियो के ऊपर में टैप कर देना है। अब आप लोगों के स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। दोस्तों आप लोगों को ऊपर में देखने को मिलेगा एक पेंसिल का आइकन। आप लोगों को सिंपली यहाँ से पेंसिल के आइकन के ऊपर में क्लिक कर देना है। पेंसिल के आइकन के ऊपर में क्लिक करते ही दोस्तों आप लोगों को देखने को मिला है एडिट वीडियो। अब दोस्तों आप लोगों को अपने एडिट वीडियो के नीचे में आना है और आप लोगों को नीचे में देखने को मिलेगा एक ऑप्शन मोर ऑप्शंस का। और दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिला है टैग, शॉर्ट्स, रिमिक्स, कैटेगरी। तो दोस्तों आप लोगों को सिंपली यहाँ से अपने मोर ऑप्शन के ऊपर में क्लिक कर देना है।
मोर ऑप्शंस के ऊपर में क्लिक करते ही आप लोगों के स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों आप लोगों को नीचे आना है और आप लोगों को नीचे में देखने को मिल जाता है डिलीट फ्रॉम यूट्यूब। आप लोगों को यहाँ से डिलीट फ्रॉम यूट्यूब के ऊपर में क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप लोग डिलीट फ्रॉम यूट्यूब के ऊपर में क्लिक कर देते हैं, आप लोगों के स्क्रीन पे देखने को मिल जाता है deleting content from YouTube is permanent and content be undone. दोस्तों ये कह रहा है कि जो आपका कंटेंट है वो कुछ देर के लिए अनडन नहीं होगा, आपका जो कंटेंट है वो परमानेंटली यहाँ से डिलीट हो जाएगा। तो अगर आप लोगों को परमानेंटली अपने कंटेंट को डिलीट करना है तो आप लोगों को सिंपली यहाँ से डिलीट के ऊपर में क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मुझे यहाँ से अपने शॉर्ट्स को डिलीट करना है तो मैं यहाँ से डिलीट के ऊपर में क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही दोस्तों डिलीट के ऊपर में क्लिक कर देते हैं, आप लोगों का जो शॉर्ट वीडियो वो यहाँ से परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों जो हम लोग का शॉर्ट्स वीडियो था उसको कुछ हम लोग इस तरह से डिलीट करते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।